नमस्कार बहुत स्वागत है आपका आप देख रहे हैं भागया और मैं हूँ आपके साथ शेलेंद्र पांडे बात करेंगे 11 जनवरी 2023 दिन बुद्धवार के दैनिक राशी फलकी और शुरुवात करेंगे सबसे पहले मेश राशी के साथ मेश राशी स्वास्थ आपका अच्छा बना रहेगा आज के दिन धन की दशा में भी आपके सुधार होगा और नौकरी में जो मुश्किलें चली आ रही थी जो परिशानिया थी वो परिशानिया दूर होंगी किसी निर्धन व्यक्ति को अगर आप धन का दान कर दें तो आपका दिन और भी जादा बेहतर होगा व्रिशब राशी आज अपने स्वास्थ का ध्यान बनाए रखियेगा पारिवारिक विवादों से बचने का प्रियास करें और महत्वपूर काम अभी कुछ समय के लिए रुख सकते हैं थोड़ा धैरी बनाए रखिये हरे फल का अगर आप दान कर दें तो आपका दिन कुछ हट तक बेहतर हो जाएगा मिठुन राशी कुछ सुब समाचार इस समय आपको मिल सकता है सेहत आपकी आज अच्छी बनी रहेगी और धन के लेंदेन में आपको लाब होता हुआ दिखाई देगा भगवान गडेश की अगर आप उपास ना करें तो आपका दिन और भी जादा अच्छा होगा करकराशी आर्थिक पक्ष आपका मजबूत होगा कारोबार में आपके विस्तार का योग बन रहा है संतान की जो चिंताएं थी वो चिंताएं निश्चित रूप से दूर हो जाएंगी किसी निर्धन व्यक्ति को अगर धन का दान कर दें तो आपका दिन और भी जादा बेहतर होगा सिंगराशी स्वास्थ में सुधार होता दिख रहा है धन की प्राप्ति आपको आसानी से होगी और रुके हुए बहुत सारे काम इस समय आपके पूरे होंगे यानि दिन आज आपका बहुत अच्छा है खाने पीने की वस्तुका अगर आप दान करें तो आपका दिन और भी जादा बेहतर होगा कन्याराशी परिवार में बेवजह के विवाद आज हो सकते हैं लंबी यात्रा पर जाने से आज बचियेगा और आज अपने स्वास्ते का ध्यान दखियेगा क्योंकि आज आपकी सेहत बिगर सकती है किसी निर्धन व्यक्ति को अगर हरे फल का दान कर दें तो आपका दिन कुछ हद तक बेहतर होगा तुलाराशी करियर में लाब के योग आपके लिए दिख रहे हैं नौकरी में इस समय प्रमोशन और डवलप्मेंट आपका हो सकता है और संतान की तरफ से इस समय आपको सहयोगी प्राप्ती होगी भगवान गणेश की अगर आप उपासना करें तो आपका दिन और भी जादा शुब होगा व्रिश्चिकराशी करियर की समस्या में आपके सुधार होगा धन आपको आसानी से मिल सकेगा सिक्षा पृतियोगिता में आपको सफलता की प्राप्ती होगी किसी निर्धन व्यक्ति को अगर धन का दान कर दें तो आपका दिन और भी जादा बेहतर होगा धन उगाशी इस समय आपका स्थान परिवर्तन हो सकता है हो सकता है इस समय कोई नया वाहन आप खरीदें रुके हुए तमाम काम भी इस समय आपके पूरे होगे खाने पीने की वस्तुका अगर आप दान करें तो आपका दिन और भी ज़्यादा शुब होगा मकर राशी अपने स्वास्थ का बहुत ध्यान रखना होगा आपको वाद विवाद से आज बचियेगा बे बज़ा का तनाव मत लीजियेगा मत दीजियेगा धन के लेन देन में थोड़ी सावधानी बनाए रखियेगा अगर किसी निर्धन व्यक्ति को आप हरे फल का दान कर दें तो आपका दिन कुछ हट तक बेहतर हो जाएगा कुम्भ राशी जीवन साथी से सहयोग की प्राप्ति होगी धन और उपहार की प्राप्ति होगी परिवार में आपके मंगल कार्य होने के योग दिखाई दे रहे हैं किसी निर्धन व्यक्ति को अगर आप धन का दान कर दें तो आपका दिन और भी जादा शुब होगा मीन राशी धन, सम्मान और उपहार की प्राप्ति होगी करियर में सफलता के योग बन रहे हैं अगर आविवाहित हैं तो इस समय आपका विवाह तै हो सकता है भगवान गणेश की अगर आज उपासना करें तो आपका दिन और भी जादा शुब होगा ये तो रहा 12 राशी के लोगों के लिए आज का दैनिक राशी फल अब जान लेते हैं क्या है आज का उपाय आज संध्याकाल में शाम के समय में भगवान गणेश की उपासना आपको करनी चाहिए इस समय में भगवान गणेश को दूरवा अर्पित करें, दूब घास अर्पित करें, उनसे प्राथना करें सिक्षा के मामले में और प्रतियोगिता के मामले में आपको लाब होगा तो आज के लिए आपका दिन शुब हो, मंगल मैं हो इसी कामना के साथ मुझे दीजे इजाजत देश और दुनिया की तमाम खबरों के लिए देखते रहिए आज तक नमस्कार